हेलो बच्चों, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आप लोग कैसे, आशा करते हैं कि अच्छे से होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जनसंख्या का जो है, इसका जो है हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने वाले हैं। तो इसका जो है अति लघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय बहुत ही पहले करवा चुके हैं। इसका जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो था ये छूट गया था, ये इस पर ध्यान नहीं दिए थे तो छूट गया था। बच्चों लोग को बहुत सारे कमेंट आने लगे, सर दीर्घ उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय, तो फिर ख्याल आया कि अच्छा दीर्घ उत्तरीय जो है हम बनाए ही नहीं थे। और अति लघु उत्तरीय जो है, अति लघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय जो है कम से कम समझिए दो मंथ पहले ये जो है हम बना के और चैनल पे हम डाल दिए। तो अगर वो सब भैया अगर आप अभी तक हो सकता है नहीं देखे हैं तो उसका लिंक जो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, और जो है या तो एंड स्क्रीन में यहाँ पे देखिए अंतिम में जो होता है ना एंड स्क्रीन, यहाँ पे हम दे देंगे, तो वहाँ से भी आप लोग जो है क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक ना। तो चलिए इसका जो हम लोग दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखते हैं। तो इसके स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को subscribe कर लीजिए, ताकि इसी तरह का जब भी हम वीडियो डालें तो आपके पास क्या हो नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। इसलिए subscribe करना जरूरी है और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए जल्दी हम सब स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भारत में जनसंख्या के वितरण और इसे प्रभावित करने वाले कारकों पर प्रकाश डालें। वितरण, वितरण मतलब होता है बांटना, फैलाव। वितरण आप लोग जानते हैं ना, वितरण करना बोलते हैं ना कि हम लोग प्रसाद वितरण करेंगे यानी बांटेंगे। वही हो गया कि जो जनसंख्या है भारत में कहाँ कहाँ बटा हुआ है, कहाँ पे कितना है, क्या है, ये सभी सब हमको जानना है। और बोला इसे प्रभावित करने वाले कारकों पर प्रकाश डालें। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। उत्तर उसका हो जाएगा कि भारत में जनसंख्या का भौगोलिक वितरण असमान है। वितरण जो है यानी बाट बंटवारा जो है असमान है। बताइए जैसे पूरे भारत में क्या सभी राज्य में समान जनसंख्या है? नहीं है, असमान है ना। तो वही बोला रहा जा रहा है कि भारत में जनसंख्या जो है, आ, भारत में जनसंख्या का भौगोलिक जो वितरण है असमान है। सबसे घनी आबादी वाला, सबसे घनी आबादी मध्यवर्तीय मैदान तथा तटीय मैदान में मिलती है। और सबसे विरल आबादी जो है, विरल मतलब कम, विरल मतलब हो जाता है पतला, विरल मतलब क्या होता है पतला, यानी विरल आबादी जो है उत्तर के पर्वतीय भाग तथा मरुस्थलीय भाग में जलवर्षा के कमी के कारण जनसंख्या में कमी पड़ती है। तो जन, जब जहाँ पे आप लोग जानते हैं कि जहाँ पे जनसंख्या जो है कम रहेगा, वहाँ पे कम रहने का कारण क्या होता है कि वहाँ पे बारिश नहीं होना। अब बारिश नहीं होगा, अच्छा से वर्षा नहीं होगा तो वहाँ पे लोग रहेगा नहीं, क्योंकि वहाँ पे फसल वगैरह ये सब उगेगा ही नहीं, तो लोग वहाँ पे ज़्यादा जो है रहेगा नहीं। बोला गंगा के मैदान में पश्चिम की ओर बढ़ने पर जनसंख्या का घनत्व क्रमशः घटता जाता है। क्या होता जाता है? घटता जाता है। देखिए यह है कि मगर असम में वर्षा के अधिक होते हुए भी जनसंख्या कम है। मतलब असम जो है वहाँ वर्षा बहुत अच्छा होता है लेकिन जनसंख्या कम है। इसका कारण यह है कि उसका अधिक भाग वन और पहाड़ी है। इसका कारण है किसी न किसी के कोई भी अगर कुछ कारण होता है तो उसके पीछे भी कोई कारण होता है, यानी कोई अगर घटना है तो उसके पीछे कोई कारण होता है। तो असम में जो है बारिश बहुत अच्छा होता है लेकिन वहाँ पे जनसंख्या कम है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ज़्यादातर जो इलाका है पहाड़ी है और जो है पर्वतीय, मतलब क्या बोलते हैं उसको, पहाड़ी हो गया और वन्य हो गया, मतलब जंगल है। तो अब जंगल में लोग तो रहेगा नहीं, इसलिए वहाँ पे जो जनसंख्या कम है। इसी तरह से देखिए कि पंजाब हरियाणा में वर्षा कम होते हुए भी जनसंख्या अधिक मिलती है। कहीं कहीं पे देखिए जनसंख्या मतलब अधिक है, क्यों? क्योंकि जो मतलब बारिश है कम होता है। लेकिन अब कहीं कहीं पे बारिश कम होता है फिर भी जनसंख्या ज़्यादा है, ठीक ना, फिर भी जनसंख्या ज़्यादा है। इसका देखिए कारण क्या है, क्योंकि वहाँ सिंचाई के साधनों का विकास हुआ है, क्योंकि वहाँ सिंचाई के साधनों का विकास हुआ है। बारिश नहीं होता है लेकिन जो खेती होता है वो सिंचाई करके कर लिया जाता है, इसलिए क्या है जो वहाँ पे जनसंख्या बहुत सारा है। इस तरह से जो इसको देखिए याद रखिएगा। बोलिए देखिए अब आगे देखते हैं हम लोग, सॉरी रुकिए, देखिए जबकि उसका क्षेत्रफल देश के समस्त क्षेत्रफल का एक तिहाई है। इसका कारण यह है कि मैदानी भाग का उपजाऊ होना। भारत में दिल्ली, पश्चिम बंगाल, बिहार और केरल क्षेत्र सबसे अधिक बस, बसे हुए देश है, मतलब इसमें जो है ना सबसे अधिक जनसंख्या है, ठीक ना। दिल्ली में हो गया, पश्चिम बंगाल में हो गया, बिहार, केरल, ये सभी में। यहाँ पे थोड़ा सा रुकिए, यहाँ पे जनसंख्या की बात नहीं हो रहा, हम लोग बीच में छोड़ दिए ना, इसलिए यहाँ से बात अलग निकल गया। ये सभी कुछ और बातें बोल रहे हैं कि बने बसे हुए, ठीक ना। केरल में शिक्षा के अधिक प्रचार तथा लोगों का जीवन स्तर उच्च होने के फलस्वरूप मृत्यु संख्या कम हो गई है, ठीक ना। और केरल जो है अगर पूछेगा भारत में सबसे अधिक शिक्षा किस राज्य की है, तो केरल में। केरल में बहुत ही अच्छा जो है शिक्षा, मतलब उच्च शिक्षा मिलती है वहाँ पे, और मृत्यु जो संख्या है कम हो गई है। हम भी, हम यह भी देखते हैं कि गंगा का मैदान और तटीय मैदान का चावल उत्पादन क्षेत्र है, ठीक ना। चलिए अब लोग दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि देश के विकास में जनशक्ति की भूमिका किस प्रकार महत्वपूर्ण है, इसके लिए जनशक्ति किस को किस प्रकार अधिक से अधिक कारगर बनाया जा सकता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा देखिए भारत अति सॉरी किसी देश में रहने वाले लोगों के कुल जनसंख्या, कुल जनसंख्या उस देश की जनशक्ति की परिचारिका होती है। जनशक्ति ही प्राकृतिक साधनों के विवेकपूर्ण उपयोग करते हैं। जो जनशक्ति यानी कि जो जनता है, जो लोग है, जो जनसंख्या वही जो है जो प्राकृतिक संसाधन होता है उसका विवेकपूर्ण उपयोग करता है। विवेकपूर्ण मतलब बुद्धि के इस्तेमाल, मतलब बुद्धि लगा के उसका इस्तेमाल करता है। जैसे पेड़ पौधा, अब उसका बुद्धि के साथ यूज करता है। अब मान चलिए जो कोई महंगा वाला मतलब पेड़ है, जैसे सागवान का पेड़ है, वो महंगा बिकता है, ठीक ना। अब उसका जलावन में उपयोग करेगा नहीं, इतना जो हम लोग जो है बहुत ही चालाक है। जलावन में यूज करते हैं, आम का हो गया, ये सभी का हो गया, ये सभी का यूज, यूज करते हैं। जो महंगा चीज़ होता है उसको विवेकपूर्ण यूज हम लोग करते हैं। बोल रहा वही आरामदायी जीवन के लिए सब प्रकार की वस्तुओं का उत्पादक है। हाँ, आरामदेही जो जिससे हम लोग को आराम मिले वो सभी वस्तुओं का हम लोग उत्पादन कर चुके हैं और करते आ रहे हैं भी। जैसे बाइक, गाड़ी हो गया, एक जगह से दूसरे जगह जाना है, अगर मान चलिए तीस मिनट जहाँ जाने में लगता है पैदल, तो वहाँ पाँच छः मिनट में हम लोग पहुँच जाते हैं, है ना। तो क्या आरामदेह मतलब सब कुछ में आराम हम लोग खोज रहे हैं। इस तरह से जो है इसको क्या कीजिएगा आप लोग जो है कॉपी में इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक ना, क्योंकि समझाने लगेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है तीसरा नंबर क्वेश्चन, ये देखिए बहुत अच्छे से समझिएगा इसको कि भारतीय जनसंख्या निरंतर बढ़ती जा रही है, स्पष्ट करें किस तरह से बढ़ती जा रही है, क्यों बढ़ती जा रही है। देखिए इसका उत्तर कि भारत की जनसंख्या में तीव्र वृद्धि की प्रवृत्ति जारी है। UNFPA के अनुसार भारत में प्रतिदिन लगभग, देखिए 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 इसको देखिए इसको देखिए, सत्तर हजार से पचहत्तर हजार बच्चे जन्म लेते हैं। सोच रहे हैं ना, देख रहे हैं, सत्तर हजार से पचहत्तर हजार जो लोग हैं प्रतिदिन भारत में जन्म ले रहे हैं, यानी बच्चे जो है जन्म ले। वर्तमान में देश की जनसंख्या वृद्धि की गति एक दशमलव पंचानवे प्रतिशत वार्षिक है, यानी इतना जो है ज़्यादा बढ़ रहा है। देश की जनसंख्या उन्नीस सौ एक में तेईस दशमलव आठ करोड़ थी, बताइए तेईस दशमलव आठ करोड़ थी कितना, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, और अभी कितना हो गया, एक अरब बयालीस करोड़, यानी कि एक सौ बयालीस करोड़। कहाँ तेईस करोड़ और कहाँ एक सौ बयालीस करोड़, सोचिए कहाँ से कहाँ भारत ये जो है पहुँच गया। जो अगले पचास वर्ष में अर्थात उन्नीस सौ इक्यावन में लगभग बारह करोड़ बढ़कर यानी कि छत्तीस करोड़ हो गई, यानी कि पचास साल में मात्र छत्तीस मतलब बारह करोड़ बढ़ा। अब देखिए उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच चालीस वर्षों की अवधि में, अवधि मतलब समय, जनसंख्या चौरासी करोड़ हो गई। देख रहे हैं कितना तेज़ी से बढ़ गया, ये कितना तेज़ी से बढ़ गया, सीधे जो है छत्तीस से चौरासी, और भी चालीस साल में ही। अर्थात इस दौरान कुल जनसंख्या में अड़तालीस दशमलव पाँच करोड़ जुड़े, यानी कितना ये जो चालीस साल में जो है कितना बढ़ा, तो अड़तालीस करोड़। उपलब्ध आंकड़े से यह स्पष्ट होता है कि जनसंख्या नीति अपनाए जाने के बाद भी भारतीय जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हो रही। जनसंख्या जो नीति अपनाया गया है कि हाँ हम दो हमारे दो, लेकिन फिर भी कोई फर्क इस पर नहीं पड़ा। देश में लगभग एक दशमलव सोलह करोड़ की आबादी बढ़ रही है। इसके कारण भारत में विश्व के लगभग सत्रह प्रतिशत आबादी रह रही है। मतलब विश्व में, विश्व में जितना भी है ना, विश्व में मान के चलिए कि इतना आदमी है, विश्व में इतना आदमी है, तो भारत में अकेले जो है सत्रह परसेंट है, अकेले जो क्या है सत्रह परसेंट। और चीन को भी अगर मिला देंगे ना तो भारत और चीन मिलकर सैंतीस परसेंट अकेले जो है बना देता है। यानी दुनिया में आप लोग समझिएगा, दुनिया में जो है एक सौ पंचानवे देश है, दुनिया में कितना है एक सौ पंचानवे देश, इसमें से दो देश को निकाल लीजिए, कौन कौन, भारत और चीन, दो को निकाल लेते हैं ना तो आधा जनसंख्या लगभग हो जाता है, लगभग में आधा जनसंख्या हो जाता है, समझे। और आधा में ये दोनों मतलब भारत और चीन, और आधा में एक सौ तिरानवे देश। <laughs> सोचिए कहाँ पहुँचा जा रहा है, ठीक ना। तो इसको क्या कीजिएगा आप लोग जो है, इसको कोशिश कीजिएगा नोट करने का, ठीक है। चलिए अब आप लोग चौथा क्वेश्चन देखते हैं। चौथा में क्या है, भारत में जनसंख्या वितरण का वर्णन करें। वही वितरण मतलब बांटना, कहाँ कहाँ पे क्या है, ये सभी जो हम लोग देखने वाले हैं इसमें। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। जनसंख्या वितरण का संबंध मूलतः जनसंख्या के घनत्व के वितरण से है, क्योंकि इसके द्वारा प्रति क्षेत्र इकाई पर जनसंख्या के भार का पता चलता है। देखिए जनसंख्या घनत्व क्या होता है कि एक किलोमीटर में, एक किलोमीटर में जितनी जनसंख्या निवास करती है, ठीक ना, उसे ही जनसंख्या घनत्व कहते हैं, ठीक ना। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का औसत घनत्व 324 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर है, यानी एक किलोमीटर में जो है भारत का जनसंख्या जो है, मतलब भारत का जनसंख्या घनत्व जो है 324 है। कितना? 324। और अभी जान रहे हैं 2023 के अनुसार जो है, 2023 नहीं 2022 के अनुसार, 2022 के अनुसार जो है भारत की जनसंख्या घनत्व कितना? चार सौ चौंसठ हो गया। कितना? चार सौ चौंसठ। कहने का मतलब एक किलोमीटर में जो है चार सौ चौंसठ व्यक्ति रहता है। अच्छा, बिहार का जो जनसंख्या घनत्व आप लोग जानते हैं, बिहार का जनसंख्या घनत्व तो ये सब जानना जरूरी है, ग्यारह सौ छः है। कितना? ग्यारह सौ छः, यानी एक किलोमीटर में जो व्यक्ति है कितने रहते हैं? ग्यारह सौ छः व्यक्ति रहते हैं। ये हो गया बिहार का जनसंख्या घनत्व। और भारत का जनसंख्या घनत्व हो गया चार सौ चौंसठ, चार सौ चौंसठ। अच्छा, ये बताइए तो सबसे कम जनसंख्या किस देश की है? तो मालदीव की है। किसकी है? सॉरी, मंगोलिया क्या है? किसका है? मंगोलिया। देश का नाम सुने ना, मंगोलिया। इसका जनसंख्या घनत्व तो दो है। कितना? दो, यानी एक किलोमीटर में दो व्यक्ति रहता है, इतना कम है। चलिए देखते हैं आगे हम लोग। तो जनसंख्या जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व 324 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर। याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 2001 के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व कितना था? तो 324। भारत के पास विश्व का मात्र 2.4 क्षेत्र है जिस पे विश्व की लगभग 17% जनसंख्या। भारत के पास दो दशमलव चार, दो दशमलव चार प्रतिशत ही मात्र जो है जमीन है पूरे विश्व का, दो दशमलव चार प्रतिशत। बाकी लेकिन जनसंख्या कितना? सत्तर प्रतिशत, यानी पूरे जनसंख्या का, यानी पूरे विश्व की जनसंख्या का सत्तर प्रतिशत। यानी समझ रहे हैं, देखिए जनसं जमीन कितना कम और आदमी कितना ज़्यादा, देख रहे हैं ना, यानी पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा है। आप लोग समझ रहे होंगे तो पता लग रहा होगा कि कितना मतलब भारत जो है आगे बढ़ गया है जनसंख्या में। उत्तर प्रदेश की आबादी सोलह दशमलव छः करोड़, विश्व के कुछ ही देश इससे ज़्यादा जनसंख्या वाले हैं। भारत की लगभग आधी जनसंख्या केवल उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश पांच राज्यों में रहती है। यानी कि पांच राज्य को अगर मिला देंगे ना तो भारत की आधी जनसंख्या हो जाएगी। जैसे भारत की कुल कितनी जनसंख्या, भारत की में एक, एक सौ बयालीस करोड़, एक सौ बयालीस करोड़ जनसंख्या, तो अगर यही पांच राज्य को अगर मिला देना तो आधी जनसंख्या हो जाता है, ठीक ना। और बाकी आधा में समझिए पाँच गो के छोड़ के तो अट्ठाईस राज्य है, तो अट्ठाईस में पाँच घटा दीजिए तो तेईस, तेईस राज्य में आधा जनसंख्या और पाँच राज्य में आधा जनसंख्या, यानी तेईस जो है पाँच के बराबर हो गया। इस तरह से है, इसको आप लोग जो है क्या कीजिएगा, इसको कोशिश कीजिएगा याद करने का, ठीक ना। ये हो जाएगा, याद नहीं करने के का बस कॉपी में लिख लीजिएगा, दो तीन बार पढ़ लीजिएगा तो इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं। चलिए पाँचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय जनसंख्या के वितरण की विशेषताओं को लिखें। तो ये भी बस वही है जो हम लोग पीछे क्वेश्चन देख चुके हैं ना, उस, उसी टाइप के है। देखिए क्या मतलब उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या का लगभग सोलह प्रतिशत निवास करती है ना, मतलब सोलह प्रतिशत है ना, ख में है कि भा, भारत की लगभग आधी जनसंख्या इतना में मतलब पाँच राज्य में है स्थित, हम लोग पहले ही देख चुके हैं। ये सभी जो है आप लोग क्या कीजिएगा, इसको रोक रोक के क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। हम लोग जानते हैं कि असम में अधिक वर्षा होने पर भी जनसंख्या कम है, हम लोग देखें क्यों, क्योंकि वहाँ जो है पहाड़ी क्षेत्र है और जंगल क्षेत्र है ना, तो कहाँ से रहेगा। और हम लोग ये भी देखें कि पंजाब हरियाणा में सिंचाई साधनों के विकास के कारण कम वर्षा, मतलब कारण कम वर्षा होती है, फिर भी जनसंख्या अधिक है। क्यों अधिक है? क्योंकि वहाँ सिंचाई का साधन है। देखिए छठा नंबर भी क्वेश्चन वही देखिए बोल रहा है कि भारत जनसंख्या की विशेषताओं का वर्णन कर, बस क्वेश्चन वही है, आप लोग बस इसको क्या कीजिएगा, इसको जो है नोट कर लीजिएगा कॉपी में। देखिए ये है क्वेश्चन यहाँ पे, देखिए छठा ना, छठा का क्वेश्चन हम लोग दिखा देते हैं, इसको आप लोग क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। तो आज इसको क्या कीजिएगा ना, देखिए वीडियो को रोक के और इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का जो वीडियो हम अपने वीडियो चैनल पे डालते रहते हैं। एक चीज़ और कि अगर आप व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुटे हैं, व्हाट्सअप ग्रुप में अगर नहीं जुटे हैं तो वहाँ से लिंक हम दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से क्लिक करके जुड़ जाइएगा, ताकि अगर आप दसवीं की तैयारी कीजिएगा ना तो क्या होगा कि वहाँ पर हम जो है V V I question, objective, subjective सभी देते हैं और बिहार बोर्ड के मतलब अच्छे तरीके से तैयारी करते हैं मैट्रिक और इंटर का। तो आप लोग अगर अभी तक नहीं जुटे तो ग्रुप में जुट जाइएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो जुटे हुए हैं और आप लोग भी जुट जाइएगा, ठीक है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और subscribe भी कर दीजिएगा चैनल को, और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।